करणपुर गांव में आर्मी स्पोर्ट्स क्लब करणपुर द्वारा नेशनल स्टाइल कबड्डी टूर्नामेंट का आयोजन। पिंजौर रैतन क्षेत्र के करणपुर गांव में बुधवार को आर्मी स्पोर्ट्स क्लब की ओर से पुलवामा में शहीद हुए जवानों की याद में नेशनल स्टाइल कबड्डी टूर्नामेंट का आयोजन किया गया था। इस मौके पर यहां विधानसभा कालका से कांग्रेस पार्टी की ओर से चुनाव लड़ चुकी प्रत्याशी एवं पूर्व मेयर पंचकुला मनवीर कौर गिल मुख्य अतिथि के तौर पर उपस्थित रहीं। इस अवसर पर यहां एस गुरदयाल सिंह स्टेडियम में जिला पंचकुला सहित अन्य क्षेत्रों से आए कबड्डी खिलाड़ियों की टीम ने कबड्डी मैच में बढ़ चढ़कर भाग लिया। यहां पर क्लब की ओर से सभी ओपन प्राइज की घोषणा कर रखी थी, जिसमें कबड्डी टूर्नामेंट को अपने नाम करने वाली पहली विजेता टीम को इकतीस हजार रुपये की नकद राशि का इनाम दिया जाएगा, जबकि दूसरा प्राइज इक्कीस हजार रुपये की नकद राशि का इनाम रखा गया था। इस मौके पर यहाँ पूर्व मेयर पंचकुला मनवीर कौर गिल ने अपने संबोधन में पुलवामा में शहीद हुए शहीदों को याद करते हुए उन्हें नमन किया और युवाओं की टीम को इस दिन कबड्डी टूर्नामेंट का आयोजन करने पर बधाई देते हुए कहा कि युवा वर्ग खेलकूद की ओर जा रहा है, जिससे उन्हें खुशी की लहर है, क्योंकि युवा वर्ग नशे जैसी बुराइयों से भी दूर रहता है, जबकि खेलकूद से शरीर तंदुरुस्त रहता है और सेहत बनी रहती है। उन्होंने कालका हलके में नशे के फैल रहे कारोबार पर गहरी चिंता व्यक्त करते हुए कहा कि पढ़ाई के साथ साथ खेलकूद भी ज़रूरी है और हर एक गांव में युवा वर्ग खेलों की ओर भी ज़्यादा ध्यान दे सबसे अच्छा रहेगा। उन्होंने कहा कि नशों से कई युवा वर्ग अपनी जान तक गंवा चुके हैं। उन्होंने कहा कि उनकी ओर और उनकी टीम की ओर से खेल महासंघ बनाया गया है ताकि युवा वर्ग नशों जैसी बुराइयों से दूर रहकर खेलकूद की ओर ज़्यादा ध्यान दे सकें। इस मौके पर यहाँ विजेता कबड्डी टूर्नामेंट के खिलाड़ियों को नगद राशि देकर सम्मानित किया गया था। इसके अलावा यहाँ पर क्लब की ओर से मुख्य अतिथि पूर्व मेयर पंचकुला मनवीर कौर गिल को स्मृति चिन्ह देकर सम्मानित किया गया।
ਪਰ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਫੋਨ ਤੇ ਵੀ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਕਿ ਕਰਨਪੁਰ ਚ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੈ ਤੇ ਮੈਂ ਜ਼ਰੂਰ ਪਹੁੰਚਦੀ। ਸੋ ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਵੱਡਾ ਔਰ ਅੱਛਾ ਆਯੋਜਨ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਖੇਡਾਂ ਹੀ ਇੱਕ ਐਸਾ ਆਯੋਜਨ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੰਦਰੁਸਤੀ ਵੀ ਮਿਲਦੀ ਹੈ, ਸਿਹਤ ਵੀ ਮਿਲਦੀ ਹੈ ਔਰ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਇਲਾਕਾ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਨਸ਼ੇ ਦੇ ਨਾਲ ਭਰਮਾਰ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ। ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਸ਼ਾ ਸਾਡੇ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫੈਲ ਚੁੱਕਿਆ ਹੈ। ਜੇ ਸਾਡੇ ਬੱਚੇ ਖੇਡਣਗੇ ਪੜ੍ਹਾਈ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਤਾਂ ਮੈਂ ਸਮਝਦੀ ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਰੀਰਕ ਸਿਹਤ ਤਾਂ ਮਿਲੇਗੀ ਮਿਲੇਗੀ ਔਰ ਬੱਚੇ ਨਸ਼ਿਆਂ ਤੋਂ ਵੀ ਦੂਰ ਰਹਿਣਗੇ।
ਬਾਕੀ ਬਹੁਤ ਹਰ ਪਿੰਡ 'ਚ ਲਗਭਗ ਟੂਰਨਾਮੈਂਟ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ। ਸੋਝੀ ਆ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਵੀਰਾਂ ਨੂੰ, ਲੇਕਿਨ ਫਿਰ ਵੀ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਵੱਲੋਂ ਵੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਰ ਰੋਜ਼ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਨੌਜਵਾਨ ਬੱਚੇ ਨਸ਼ੇ ਤੋਂ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਵੀ ਇੱਕ ਖੇਲ ਮਹਾਸੰਘ ਮੈਂ ਕਾਲਕਾ ਹਲਕੇ 'ਚ ਬਣਾਇਆ ਹੈ। ਮੇਰੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਹੈ ਕਿ ਸਾਡੇ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਬੱਚੇ ਇਸ ਗੰਦੀ ਬਿਮਾਰੀ ਤੋਂ ਬਚਣ ਔਰ ਮੈਂ ਅੱਜ ਆਹਵਾਨ ਵੀ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਸਾਰੇ ਵੀਰਾਂ ਨੂੰ, ਸਾਰੇ ਖੇਡਣ ਵਾਲੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ, ਭੈਣਾਂ ਨੂੰ, ਬੀਬੀਆਂ ਨੂੰ ਕਿ ਜੋ ਅਸੀਂ ਖੇਲ ਮਹਾਸੰਘ ਬਣਾਇਆ ਹੈ, ਉਹਦਾ ਆਫਿਸ ਵੀ ਮੈਂ ਕਾਲਕਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖੋਲ ਦਿੱਤਾ। ਅੱਜ ਜਦ- ਜਲਦੀ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਬੋਰਡ ਲੱਗ ਜਾਏਗਾ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਣ ਵੀ ਲੱਗ ਜਾਏਗਾ ਕਿ ਕਿੱਥੇ ਹੈ। ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਰਾਜਨੀਤੀ ਬਾਅਦ ਦੀ ਗੱਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਸਮਾਜਿਕ ਤੌਰ ਤੇ, ਪਰਿਵਾਰਿਕ ਤੌਰ ਤੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਹਿੱਸਾ ਹਾਂ ਔਰ ਕਾਲਕਾ ਹਲਕੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਵੀ ਸਮੱਸਿਆ ਹੋਵੇ, ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਹਮੇਸ਼ਾ ਖੜੀ ਰਹੀ ਹਾਂ।